Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में मैं आपको India और International Current Affairs के क्वेश्चंस बताऊंगा। ये क्वेश्चंस अप्रैल 2018 के हैं और ये आपको आने वाले एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। जल्द ही हमारी और भी वीडियो आने वाली है। हमारी नई वीडियोस के अपडेट पाने के लिए Study Zone को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपका पहला क्वेश्चन है, यूरो सिक्स ईंधन को लागू करने वाला देश का पहला शहर कौन सा बना है? तो इसमें आंसर आएगा यूरो सिक्स ईंधन को लागू करने वाले देश का पहला शहर दिल्ली बना है। इसे एक अप्रैल 2018 से लागू कर दिया गया है और इसका उद्देश्य दिल्ली में वायु प्रदूषण को रोकने का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सौ चौदहवीं इंडस कमीशन की बैठक कहाँ हुई? तो इसमें आंसर आएगा एक सौ चौदहवीं इंडस कमीशन की बैठक नई दिल्ली में हुई। स्थायी सिंधु आयोग या परमानेंट इंडस कमीशन की एक सौ चौदहवीं बैठक नई दिल्ली में उनतीस और तीस मार्च को हुई। इससे पहली बैठक मार्च 2017 में इस्लामाबाद में हुई थी। सिंधु जल संधि भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपति अयूब खान के बीच वर्ष 1960 में हुई थी और इसके अनुसार तीन पूर्वी नदियां ब्यास, रावी और सतलुज का नियंत्रण भारत को तथा तीन पश्चिमी नदियां सिंधु, चेनाब और झेलम का नियंत्रण पाकिस्तान को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा निर्माण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसमें आंसर आएगा ओडिशा निर्माण दिवस एक अप्रैल को मनाया जाता है। उड़ीसा निर्माण दिवस को उत्कल दिवस या उत्कल दिवासा भी बोला जाता है। इस दिन उड़ीसा संयुक्त बिहार, बंगाल और उड़ीसा प्रांत से अलग हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबी अवधि तक मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? तो इसमें आंसर होगा सिक्किम के मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग। इन्होंने हाल ही में पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री ज्योति बसु के किसी भी भारतीय राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। तो ये आपका क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि कई बार ज्योति बसु का नाम भी क्वेश्चंस में पूछा जा चुका है कि सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहे हैं किसी भी भारतीय राज्य के, तो अब तक आंसर आता था आपका ज्योति बसु। तो आपका ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। अब आपका आंसर आएगा पवन कुमार चामलिंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन 2018 का आयोजन कहाँ हुआ? तो इसमें आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन 2018 का आयोजन लुम्बिनी नेपाल में हुआ। लुम्बिनी गौतम बुद्ध का जन्म स्थान है और इस सम्मेलन का उद्देश्य गौतम बुद्ध की शिक्षाओं का प्रसार करना है और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को भाईचारे, अहिंसा, सह अस्तित्व, प्रेम और शांति का संदेश देना है। और अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन 2018 का विषय है लुम्बिनी नेपाल, भगवान बुद्ध का जन्म स्थान और बौद्ध धर्म एवं विश्व शांति की नींव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत कच्चे इस्पात के उत्पादन में किस स्थान पर है? तो इसमें आंसर आएगा भारत कच्चे इस्पात के उत्पादन में दूसरे स्थान पर है। Steel user federation of India के मुताबिक भारत जापान को पीछे छोड़कर फरवरी 2018 में दुनिया का कच्चे इस्पात का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि प्रथम स्थान पर कौन सा देश है तो आपका आंसर होगा चीन प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल किला जो दिल्ली में स्थित है उसको हाल ही में किसने गोद लिया है? तो इसमें आंसर होगा डालमिया भारत लिमिटेड ने। डालमिया भारत लिमिटेड ने अडॉप्ट ए हेरिटेज परियोजना के तहत लाल किला दिल्ली और गांधीकोटा किला जो आंध्र प्रदेश में स्थित है उसको गोद लिया है और Dalmia Bharat limited adopt a heritage परियोजना का हिस्सा बनने वाला पहला कॉर्पोरेट बन गया है। डालमिया भारत अगले पांच वर्षों के लिए लाल किले और गांधीकोटा किले के संचालन और रखरखाव की देखभाल करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा सौर पार्क कहां पर बनेगा? तो इसमें आंसर आएगा दुनिया का सबसे बड़ा सौर पार्क गुजरात में बनेगा। गुजरात धोलेरा विशेष निवेश क्षेत्र में भारत के सबसे बड़े 5000 मेगावाट सौर पार्क की स्थापना करेगा। गुजरात राज्य सरकार ने इस परियोजना को अपनी मंजूरी दे दी है और यह खंबात की खाड़ी में 11000 हेक्टेयर भूमि पर स्थापित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीब लड़कियों के विवाह के लिए रूपसरी योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो इसमें आंसर आएगा रूपसरी योजना पश्चिम बंगाल राज्य में शुरू की गई है। इस योजना के तहत वित्तीय सहायता प्राप्त करने के लिए एक महिला को अपने विवाह से पहले आवेदन पत्र भरना होगा और उसे नगर पालिका कार्यालय में जमा करवाना होगा और उसके बाद पच्चीस हजार रुपये की राशि उसके विवाह से पहले उसके बैंक खाते में जमा कर दी जाएगी। लेकिन यह केवल उन्हीं के लिए अप्लीकेबल होगा जिनकी वार्षिक परिवार की आय डेढ़ लाख रुपए तक है या डेढ़ लाख रुपए से कम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महेंद्र सिंह धोनी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस प्रतिष्ठित पुरस्कार से सम्मानित किया? तो इसमें आंसर आएगा पद्म भूषण पुरस्कार से। पूर्व भारतीय क्रिकेट कप्तान महेंद्र सिंह धोनी भारतीय सेना के लेफ्टिनेंट कर्नल के रैंक पर हैं। उन्होंने अपनी सेना की वर्दी में पद्म भूषण पुरस्कार प्राप्त किया। बिलियर्ड्स खिलाड़ी पंकज आडवाणी को भी उनकी अतिरिक्त उपलब्धियों के लिए पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? तो इसमें आंसर आएगा राष्ट्रीय समुद्री दिवस 5 अप्रैल को मनाया जाता है। 5 अप्रैल 2018 को पूरे देश में राष्ट्रीय समुद्री दिवस का पचपनवा यानी फिफ्टी फिफ्थ संस्करण मनाया गया। राष्ट्रीय समुद्री दिवस को उन्नीस सौ चौसठ नाइनटीन सिक्सटी फोर से हर वर्ष 5 अप्रैल को मनाया जाता है। 5 अप्रैल 1919 को S C India steam navigation company limited का पहला जहाज एस एस लॉयल्टी मुंबई से यूनाइटेड किंगडम के लिए शुरू हुआ था और इसलिए हर 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष का विषय था भारतीय नौवहन अवसर का एक महासागर या Indian shipping an ocean of opportunity. Next question है, विकास और शांति हेतु अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस यानी international day of sport for development and peace कब मनाया जाता है? तो इसमें आंसर होगा 6 अप्रैल को। अगर आपसे नेशनल स्पोर्ट डे पूछा जाए तो वो आपका आंसर होगा 29 अगस्त को नेशनल स्पोर्ट डे मनाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए विकास और शांति हेतु अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस तो वो आपका 6 अप्रैल आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया? तो इसमें आंसर आएगा इस बार दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से स्वर्गीय विनोद खन्ना को सम्मानित किया गया। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार फिल्म इंडस्ट्री का सबसे बड़ा पुरस्कार और सबसे सम्मानित पुरस्कार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया? तो इसमें आंसर आएगा सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री पुरस्कार से स्वर्गीय अभिनेत्री श्रीदेवी को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन खिलाड़ी किदंबी श्रीकांत विश्व रैंकिंग में किस स्थान पर है? तो इसमें आंसर आएगा किदंबी श्रीकांत विश्व रैंकिंग में प्रथम स्थान पर है और वह स्थान को प्राप्त करने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं। इससे पहले साइना नेहवाल ने 2015 में विश्व की नंबर एक बनने वाली पहली भारतीय महिला थी और फिलहाल महिला वर्ग में पीवी सिंधु तीसरे स्थान पर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया मोबाइल कांग्रेस का दूसरा संस्करण अक्टूबर 2018 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसमें आंसर आएगा इंडिया मोबाइल कांग्रेस का दूसरा संस्करण नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। इसका पहला संस्करण भी नई दिल्ली में ही आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुण_जेटली राज्यसभा में छह साल के लिए नए कार्यकाल के लिए किस राज्य से चुने गए? तो इसमें आंसर आएगा Uttar Pradesh राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश ने अपना इकहत्तरवां स्थापना दिवस कब मनाया? तो इसमें आंसर आएगा हिमाचल प्रदेश ने अपना इकहत्तरवां स्थापना दिवस 15 अप्रैल को मनाया। हिमाचल प्रदेश की स्थापना 15 अप्रैल 1948 यानी 15 अप्रैल 1948 को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीकॉम ट्रैफिक की तुलना के लिए ट्राई ने किस पोर्टल को लॉन्च किया? तो इसमें आंसर आएगा बीटा पोर्टल को। इस पोर्टल का उद्देश्य उपयोगकर्ताओं को विभिन्न दूरसंचार ऑपरेटरों के ट्रैफिक की तुलना करने की अनुमति देना है और इस प्रकार का उद्योग में पारदर्शिता में वृद्धि करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वाजीलैंड के राजा मस्वाती तृतीय ने अपने देश का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो इसमें आंसर आएगा स्वाजीलैंड का नाम बदलकर अब द किंगडम ऑफ इस्वातिनी कर दिया गया है। स्वाजी भाषा में इस्वातिनी का मतलब है स्वाजियों की भूमि। कई वर्षों से इस नाम के परिवर्तन पर विचार किया जा रहा था, क्योंकि नागरिक स्वाजीलैंड शब्द से खुश नहीं थे, जो स्वाजी और अंग्रेजी शब्द का मिश्रण है। द किंगडम ऑफ इस्वातिनी दक्षिण अफ्रीका में एक छोटा सा देश है। 1900 के दशक के बाद ब्रिटिश संरक्षण में रहने के बाद इसे 1968, 1968 में पूरी आज़ादी मिली। यह दुनिया में सबसे ज़्यादा एचआईवी दर से पीड़ित देश है। इसमें कुल 27% वयस्क संक्रमित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2018 टाइम्स 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में कितने भारतीय शामिल है? तो इसमें आंसर आएगा चार लोग शामिल है। इनमें से है सबसे पहले आता है विराट_कोहली, उसके बाद आता है ओला सह-संस्थापक भविश_अग्रवाल, उसके बाद आता है बॉलीवुड अभिनेत्री दीपिका पादुकोण और उसके बाद आता है माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य_नडेला। इसमें आपका एक क्वेश्चन और बनता है कि सबसे कम उम्र में दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों में कौन शामिल हुई है? तो इसमें आंसर होगा 14 वर्षीय अंग्रेजी अभिनेत्री और मॉडल मिली बॉबी ब्राउन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक गवर्नर की बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो इसमें आंसर होगा ये बैठक वाशिंगटन डीसी में आयोजित हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक रसद शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो इसमें आंसर होगा वैश्विक रसद शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ और यह पाँच छह अप्रैल को आयोजित हुआ। इसका आयोजन वाणिज्य विभाग, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, फिक्की और विश्व बैंक समूह द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, my journey from Marxism Leninism to Nehruvian socialism के लेखक कौन है? तो इसमें आंसर होगा इस पुस्तक के लेखक है सी एच हनुमंथा राव। Next question है, जम्मू कश्मीर के उप मुख्यमंत्री के रूप में हाल ही में किसने शपथ ली है? तो इसमें आंसर होगा कविंदर गुप्ता। इससे पहले निर्मल सिंह जम्मू कश्मीर के उप मुख्यमंत्री थे और उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद कविंदर गुप्ता को डिप्टी सीएम या उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन धन योजना जो हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसमें आंसर होगा वन धन योजना का मुख्य उद्देश्य है जनजातीय लोगों की आय बढ़ाने में मदद करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला वन धन विकास केंद्र कहाँ खुलेगा? तो इसमें आंसर होगा भारत का पहला वन धन विकास केंद्र बीजापुर छत्तीसगढ़ में खुलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2018 में आयोजित डेविस कप किसने जीता? तो इसमें आंसर आएगा अप्रैल 2018 में आयोजित डेविस कप भारतीय टेनिस खिलाड़ी लियंडर पेस ने जीता। India के लियंडर पेस और रोहन बोपन्ना ने चीन के गोंग माओ जिन और झांग जे को हराया। पेस ने अपना तिरालीसवां यानी फोर्टी थर्ड डेविस कप युगल मैच जीता। इन्होंने इटली के खिलाड़ी निकोल पिट्रागेली के छियालीस वर्षीय रिकॉर्ड को तोड़ दिया और वे डेविस कप के सबसे सफल डबल्स खिलाड़ी बन गए हैं। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें FACEBOOK लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा FACEBOOK लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें FACEBOOK पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोज आप तक FACEBOOK के द्वारा भी पहुंच सके।